हेलो एवर्वोन वेल्कम और वेल्कम बेक टो माई चैनल इन सौम्याजवर्ट और मैं हूँ सौम्याजवर्ट कैसे आप लोग में साथ शेयर करना है और आज का व्लोग मैं बहुत लंबे टाइम के बाद में शूट करी हूँ मतलब की ये पूरा एक मन्त ही समझ रो हाँ 20 डे सो हो गया मैंने लास्ट व्लोग दिपावली का शेयर किया था और उसके बाद में मैंने कोई भी व्लोग वगरा शेयर नहीं किया क्योंकि मैंने कुछ शूट ही नहीं किया था मैं तब से अभी तक यहीं घर पर हूँ पहले मैं अपने ससुराल में थी और फिर उसके बाद म तो ममी रोड तक आ रही थी छोड़ने और यहां पर फिर वो बाईक से थोड़ा सा सामाल ले करके चला जाएगा और बागी मैं दूसरे भाईके साथ मैं अपने आटो से जाओंगी तो इस टाइम पर मुझे अच्छा भी नहीं लग रहा था क्योंकि आप कहीं रुक के जाओ ना तो बहुत इमोशनल हो जाते हैं टाइम में तो वही हो रहा था मन नहीं करना था जाने का सो अभी मैं आपको मिलती हूँ सीधे अपनी बस में और अभी मैं आचुकी हूँ अपनी बस में और ये थोड़ा सा लेट थी इसका टाइम सावा साथ बजे का था और वैसे जब हम पब्लिक कर्वें से ट्रेवल करते हैं तो ऐसा तो बिल्कुल एक्सपक नहीं करते हैं कि ह जो टाइम है वही टाइम आए और यहाँ पर मैं समान सारा ही खटे कर रही हूँ एक्षिल ये मेरा सिफ अकेले का समान नहीं है मेरी कजन सिस्टर भी ट्रेवल कर रही थी साथ में सो उसका भी समान है मेरा भी समान है सो यही सारा कुश में एक तरफ लगा रही थी कि पहले यह सारा कुछ कर लेते हैं और फिर उसे कबाद मैं आहराम से लेट जाएंगे। मतलब इसका अपना अलग हिं मज़ा होता है कि हां हम वैसे तो ट्रैवल करते हैं वाट इस तरीके से मुझे बहुत अच्छा लगता है और आभी टाइम हो गया है आप देwegen सकते हैं कि 8 बचे में 6 मिनट बाकी है और इस टाइम में मेरी बस चल चुकी थी बस उसने चलना स्टार्टी किया था तो अभी यह वहीं के जो सारे सीन से मैं देखा रही हूं और आप देख सकते हैं कि पूरा अंदेरा है मतलब एक सारी शॉप्स वगरा सारा कुछ क्लोज हो चुका है तो यहां सब कुछ जल्दी हो जाता है कि हमारे उधर होता है तो बहुत देर तक लोग जागते रहते हैं बट ऐसा यहां नहीं होता है आप देख सकते हैं कि आपको बहुत कम लोग ही देखने मिलेंगे सारे सॉप्स वगरा सब कुछ क्लोज हो चुका है औ लेकिन इस तरीके से एक्षी ना मेरा घर पुख़ाया में और मैं इस बार भूगनीपूर से ट्रैवल कर रही थी, तो इस तरीके का एक्सपिरियेंस है बहुत जादा लंबे टाइम के बाद है, लेकिन मेरे को इस तरीके की देसी लाइफ जी ना बहुत सदा पसंद है, जाती इस तरीके से होता है, और यहां पर बस ने पहला स्टॉप लिया था, जिसको खाना वगएरा था, अपना जो भी करना था, वो सारा कुश कर रहे हैं, और फिर इसके बाद मैं चल रही थी, तो इसी तरीके से पूरा सफर कट रहा था, कि कभी मैं लेट, लेकिन मैं को हस थोड़ा सा अच्छा भी नहीं लग रहा था, और यह हमेशा होता है, और मेरे साथ क्या हर किसी के साथ में होता है, कि जब हम अपने घर से आते हैं, तो हमारा बिल्कुल भी मन नी करते हैं, लेकिन कितने दिन भी रुक के आओ, और इस बार तो मैं काफी दिन रुकी, लेकिन ऐसा हुआ कि किसी की शादी कुछ और अपने से फ्रेंड की शादी के लिए रुकी भी थी इतना लंबर टाइम, तो फिर रोज था, कहीं इधर जाओ, कहीं उधर जाओ, तो मतलब इस बार ना मैं पूरा गूमी हूँ कि मैं को जहां जहां जाना था, मैं सारी जगे गई हूँ, तो इस वज़े से घर पे वो होता है न, कि हाँ एकदम प्रॉपर नहीं रुक पाई, बढ़ ठीक है न, हमेशा एक जैसे चीज़े नहीं होती है, तो वही है मैं को मतलब याद आ रही थी, और यह होता है, मैं अगर इतने दिन, जितने दिन रुक की आई हूँ न, इतना और भी रुक लेती न, तो भी मुझे ऐसे अपने घर के आद आती, कि हाँ यार, अभी थोड़ा सा और रुक लेते, और यहाँ पर भी बस रुकी हुई है, मतलब बस बहुत जादा रुक ली थी, बस मुझे ये थोड़ी सी कमच्छा लग रहा था, कि ये वारी न, बस बहुत जादा जादा रुक ली थी, और अभी आप देख सकते हैं, कि बस एक बजने ही वाला है, तो इस टाइम पर मुझे पूरी नीद आ रही थी, तो मैंने सुचा कि अब मैं आराम से सो जाती हूँ, अभी रुकेगी तो रुकती रहेगी, वैसे क्या होता था, रुक रही थी थी न, तो मैं बार बार देख रही थी कि हाँ, अभी कहां रुकी, अभी हम के दर पहुचा ही, होता है न, और मैं एलाम लगाकर कि सोती हूँ, मतलब एक गंटे में मेरी एलाम लगी होती है, क्योकि बस कर कुछ वो नहीं होता है, कभी अगर नहीं रुकती है, तो तुरंत पहुचा आ देती है, मतलब बहुत जल्दी पहुचा देती और रुखती जाती तो बहुत लेट पहुचाती है और अभी सुबह हो चुकी है मेरी नीन खुल गी मतलब बस वाले ने आवाज लगा रहा शुरू करी तो मेरी नीन खुल गई थी वैसे मैं अलाम से देख रही थी लेकिन फिर वापस से एक बर नीन आ जाती है तो फिर वो अच्छी कासी नीन आती रहती है तो वही हो रहा था और बस ऐसा नहीं था पहले मैं सोशी थी कि जल्दी न पहुचा दे क्योंकि फिर बहुत जल्दी पहुचना भी अधेरा रहता है लेकिन हाज इसने टाइम से पहुचा था च्छे बज़े का था और फिर उसके बाद में मैंने कैब करी हुई थी घर तक जाने के लिए क्योंकि डिस्टेंस काफी जादा था 15 किलोमेटर का फरक है सो मैंने वहां से कैब करी हुई थी और आप देख सकते हैं कि वापस से वही बिल्दिंग्स दिखने लगी मतलब मैं अपने एरिया पे बहुत चुकी हूँ वस अभी मैं घर जाओंगी और ना इस तरीके से पूरा सारा समान फैला लिया है वैसे घर मेरा क्लीन था क्योंकि घर पे रोच साफ सफाई हो रही थी और यहां पर मेरी हाउस हैल पर भी इस टाइम तक आ गई थी तो जब घर पर साफ सफाई होती रहती तो वैसी वाली गंदगी नहीं होती कि हां बहुत सारी थोड़ा सा टाइम लगता है क्यूंकि इतने दिन से न मैंने कुछ काम नहीं करा है कुछ भी नहीं करा तो जब मैं इसको प्रॉपर ट्रेक पे आने पे थोड़ा बहुत टाइम लगएगा और घर ना आते ही कहीं से आते हैं तो बहुत ज़ादा बिखर जाता है तो इसी तरीक और ये इनकी conditions जोड़ी से खराब होगी, अपना ये सरदियों में ऐसे ही रहेगी, क्योंकि ना मेरे घर पे धूप नहीं आती है, ये बस जोड़ी सी problem है, और फिर उसके बाद मैं मैं अपना big boss देख रही थी, वहाँ पर भी मैं जोज देखती थी, लेकिन इस तरीके से अपन व्लॉग वीडियो को मैं यही पर end करती हूँ, और इसमें मैं ऐसेच कुछ भी बहुत जाद आपके साथ में share नहीं किया, उसके लिए शौरी, and thank you so much for watching, मिलते हैं, एक next वीडियो में तब तक healthy रही है, खुश रही है,